Hello friends, welcome to WishWise YouTube channel. Friends, इस वीडियो में हम लोग तेरह और चौदह मार्च के CURRENT AFFAIRS को डिस्कस करेंगे। ये CURRENT AFFAIRS आपके आने वाले R B I assistant exams, Nainital bank का एग्जाम, esic का एग्जाम, RBI ग्रेड बी का एग्जाम या जो भी कोई एग्जाम अगले छह से सात महीनों में आएगा उन सभी के लिए जरूरी है। फ्रेंड्स, तेरह मार्च को हम लोग मनाते हैं World Rotaract Day. World Rotaract Day हम लोग तेरह मार्च को मनाते हैं, जिसकी थीम है रोटरी मेकिंग अ डिफरेंस। चौदह मार्च को मनाया जाता है पाई डे या फिर International Day of Mathematics. International Day of Mathematics भी हम लोग चौदह मार्च को मनाते हैं। दोस्तों, हमारे प्रधानमंत्री जी ने नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी डेडिकेट करी है नेशन को। ये करी है गांधीनगर गुजरात में। गांधीनगर गुजरात में गांधीनगर गुजरात में national defence university prime minister ने डेडिकेट करी है। इसके अलावा उन्होंने अहमदाबाद में इलेवेंथ खेल महाकुंभ इसका इनॉग्रेशन किया है। इलेवेंथ खेल महाकुंभ का इनॉग्रेशन किया है सरदार पटेल स्टेडियम अहमदाबाद में पीएम मोदी जी ने। हमारे होम मिनिस्टर हैं अमित शाह जी, उन्होंने thirty seven foundation day celebration inaugurate करे हैं नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो के, एनसीआरबी का। एनसीआरबी का thirty seven foundation day programme celebration Amit Shah ji ने इनॉग्रेट किया है। और इस दिन crime and criminal tracking and network systems एक हैकाथन सीसीटीएनएस हैकाथॉन का भी ऑर्गेनाइजेशन किया गया था, इसको इनॉग्रेट किया है अमित शाह जी ने, जो कि हमारे होम मिनिस्टर हैं। अगली न्यूज है दोस्तों, जो मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट है, एमओआरडी। एमओआरडी का मतलब होता है दोस्तों मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट। उन्होंने थर्ड एडिशन लॉन्च करा है जेंडर संवाद का। जेंडर संवाद एक प्रोग्राम है जो कि है अंडर दीनदयाल अंत्योदय योजना D A Y N R L M. अब दोस्तों रूरल डेवलपमेंट है तो ये ये कौन सा रहेगा? National rural livelihood mission. D A Y N R L M में भी होता है, एन यू एल एम में भी होता है। यहाँ पे हमारे पास एन आर एल एम के लिए है। और जो लोग NABARD की तैयारी करेंगे उन लोगों के लिए ये न्यूज ए आर डी रिलेटेड आ गया, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। यूनियन मिनिस्टर है हमारे रूरल रूरल डेवलपमेंट के गिरिराज सिंह, जो कि है बेगूसराय बिहार से, और मिनिस्टर ऑफ स्टेट है फग्गन सिंह कुलास्ते मांडला मध्य प्रदेश से, और साध्वी निरंजन ज्योति फतेहपुर यूपी से। यूनियन मिनिस्टर हमारे रोड ट्रांसपोर्ट हाईवेज के हैं दोस्तों नितिन गडकरी जी। इन्होंने बोला है कि longest length of flexible pavement D B M course road, इसका हंड्रेड आवर्स में कंस्ट्रक्शन हुआ है, ठीक है, और इसका अवार्ड मिला है पीएनसी इंफ्राटेक को। इनको इंडिया बुक ऑफ रिकॉर्ड्स ने अवार्ड किया है, इंडिया बुक ऑफ रिकॉर्ड्स इनको मिला है पीएनसी इंफ्राटेक को।
श्री हरदीप सिंह पुरी दोस्तों ये हमारे महुआ के मिनिस्टर हैं, Ministry of Housing and Urban Affairs Mahua के मिनिस्टर हैं श्री हरदीप सिंह पुरी। इन्होंने India water pitch pilot scale startup challenge launch किया है। India water pitch pilot scale startup challenge, और ये चैलेंज आया है अमृत प्रोग्राम के अंदर। दोस्तों अमृत की फुल फॉर्म भी आपके एग्जाम के लिए जरूरी है। अमृत होता है Atal mission for rejuvenation, Atal mission for rejuvenation and urban, इस राइटिंग आप लोग मेरी समझ लेना, transformation, Atal mission for rejuvenation and urban transformation. ये स्कीम है Ministry of Housing and Urban Affairs की। उस स्कीम के under India water pitch pilot scale startup challenge launch किया है श्री हरदीप सिंह पुरी ने। मैं इसको जरा रब कर दूं। दोस्तों जो हरदीप सिंह पुरी जी हैं ये हमारे यूनियन मिनिस्टर हैं महुआ के, Ministry of Housing and Urban Affairs के। इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी है Rajya Sabha U P. Minister of state आते हैं हाउसिंग अर्बन अफेयर्स में कौशल किशोर, जो कि है मोहनलालगंज उत्तर प्रदेश से। निर्मला सीतारमन दोस्तों हमारी फाइनेंस मिनिस्टर हैं, जिनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी राज्यसभा कर्नाटका है। इन्होंने बोला है कि इंडिया की जो डिजिटल इकोनॉमी है ये आठ सौ बिलियन डॉलर तक की एक्सपोनेंशियल ग्रोथ देखेगी ट्वेंटी थर्टी तक। साल दो हज़ार तीस तक आठ सौ बिलियन डॉलर्स हो जाएगी हमारी डिजिटल इकोनॉमी। ये बात बोली है हमारे वित्त मंत्री, हमारी finance minister madam Nirmala Sitharaman ji ने। इन्होंने ये भी बोला है कि जो हमारा फिनटेक इंडस्ट्री है उसका कंबाइंड वैल्यूएशन डेढ़ सौ बिलियन डॉलर हो जाएगा अगले तीन सालों में। अगले तीन सालों में डेढ़ सौ बिलियन डॉलर हो जाएगा हमारा फिनटेक वैल्यूएशन। आगे चलते हैं दोस्तों, हमारे लोकसभा स्पीकर हैं ओम बिरला जी। उन्होंने third edition of National Youth Parliament जो फेस्टिवल हो रहा था उसके वैलेडिक्टरी फंक्शन को एड्रेस किया है। क्वेश्चन आएगा कि नेशनल यूथ पार्लियामेंट फेस्टिवल का कौन सा एडिशन हो रहा है और इसके वैलेडिक्टरी फंक्शन को किसने एड्रेस किया। इसके अलावा ये जो फंक्शन हो रहा है दोस्तों ये न्यू दिल्ली में हो रहा है। ये भी आ सकता है कि फंक्शन कहां हुआ है। जो भूपेंद्र यादव जी हैं उन्होंने विश्वकर्मा राष्ट्रीय पुरस्कार दिए हैं, नेशनल सेफ्टी अवार्ड्स दिए हैं, ये दोनों दिए हैं साल दो हज़ार अठारह के। इसके अलावा माइंस की कैटेगरी में नेशनल सेफ्टी अवार्ड दिए हैं दो हज़ार सत्रह, दो हज़ार अठारह, दो हज़ार उन्नीस और दो हज़ार बीस, इन चार सालों के लिए श्री भूपेंद्र यादव ने। दोस्तों जो भूपेंद्र यादव है ये है हमारे मिनिस्टर हैं लेबर एम्प्लॉयमेंट के, मिनिस्टर ऑफ लेबर एम्प्लॉयमेंट है श्री भूपेंद्र यादव। इन्होंने विश्वकर्मा राष्ट्रीय पुरस्कार और नेशनल सेफ्टी अवार्ड्स दिए हैं साल दो हज़ार अठारह के लिए और national safety awards mines category में दिए हैं साल दो हज़ार सत्रह से लेकर दो हज़ार बीस तक के लिए। अब आगे चलते हैं।
अटल इनोवेशन मिशन ने दोस्तों स्नैप I N C के साथ में टाई अप करा है A R skilling of Indian youth. A R होता है ऑगमेंटेड रियलिटी, ऑगमेंटेड रियलिटी। और दोस्तों स्नैप I N C कौन सी कंपनी है? आप लोगों ने एक ऐप यूज करी होगी स्नैपचैट, तो उसकी जो पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन है स्नैप I N C है कंपनी का नाम। उन्होंने अटल इनोवेशन मिशन के साथ टाई अप करा है कि इंडिया के यूथ को ऑगमेंटेड रियलिटी में स्किलिंग की जाए। नेक्स्ट न्यूज है दोस्तों, जो I R E D A है, Indian renewable energy development agency, इन्होंने Central Institute of Petrochemical Engineering and Technology के साथ टाई अप किया है। Central Institute of Petrochemical Engineering and Technology के साथ में टाई अप किया है Indian Renewable Energy Development Agency Limited ने। किस लिए? सो that C I P E T के जो कैंपसेस हैं उनका सोलराइजेशन किया जाए, तो वो सोलर एनर्जी से रन होंगे उनके सारे कैंपसेस। अगली न्यूज देखते हैं। इसरो ने युविका नाम का प्रोग्राम लॉन्च किया है, young scientist programme Yuvika. India ने श्रीलंका के साथ टाई अप किया है, हंड्रेड मेगावाट का सोलर प्लांट लगाएंगे श्रीलंका के त्रिकोमाली में। श्रीलंका में जगह है ट्रिनकोमाली, वहां पर इंडिया हंड्रेड मेगावाट का सोलर पावर प्लांट लगाएगी। नेक्स्ट न्यूज है दोस्तों, जो तमिलनाडु पेट्रो प्रोडक्ट्स लिमिटेड है, ठीक है, ये कंपनी है तमिलनाडु में, ये first linear alkyl benzene L A B कहते हैं, लीनियर एल्काइल बेंजीन बनाने वाली कंपनी बन गई है वर्ल्ड में, जिसे बी I S का सर्टिफिकेशन मिला है, ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड का सर्टिफिकेशन मिला है। लीनियर एल्काइल बेंजीन बनाने वाली फर्स्ट कंपनी कौन सी है? Tamil Nadu Petro Products Limited, T P L. India की फर्स्ट मेडिकल सिटी बन रही है दोस्तों इंद्रायणी मेडिसिटी, जो कि पुणे महाराष्ट्र में बनेगी। इंद्रायणी मेडिसिटी पुणे महाराष्ट्र में बनेगी, इंडिया की पहली मेडिकल सिटी है। दोस्तों कुछ दिन पहले हमने न्यूज पढ़ी थी, जो कश्मीरी कारपेट्स थे उन पे क्यू आर कोड्स बनाए जा रहे थे, है ना, क्यू आर कोड्स बनाए जा रहे थे, उन्हें जी I tag किया जाएगा उससे। वो न्यू दिल्ली आए और न्यू दिल्ली से उन्हें जर्मनी भेज दिया गया, एक्सपोर्ट किया गया। तो फर्स्ट ऐसे ये जी I tag Kashmiri carpets हैं हमारे इंडिया के, जिन्हें न्यू दिल्ली से जर्मनी एक्सपोर्ट किया जा रहा है। आगे देखते हैं दोस्तों, कर्नाटका बैंक ने सेल्को सोलर लाइट के साथ में एक एम ओ you sign करा है। सेल्को सोलर लाइट के साथ एम ओ you sign किया है कर्नाटका बैंक ने। मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट में जम्मू एंड कश्मीर बैंक को नेशनल अवार्ड दिया है फॉर आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस, ठीक है। फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार बीस इक्कीस के लिए जम्मू कश्मीर बैंक को आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस का अवार्ड दिया है मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट ने। क्यों? क्योंकि इन्होंने पिछले एक साल में सेल्फ हेल्प ग्रुप्स के साथ बहुत सारी लिंकेजेस करी हैं। S H G bank linkage Jammu Kashmir bank के बहुत ज्यादा बढ़ गए हैं पिछले साल दो हज़ार बीस इक्कीस में।
यूको बैंक ने दोस्तों जो I D R C L है, I D R C L के तीन परसेंट स्टेक खरीदते हैं डेढ़ करोड़ रुपए में। दोस्तों मैं आपको बता दूं I D R C L और बैड बैंक जो हम लोगों ने पढ़ा था N A R C L, दो पार्ट थे बैड बैंक के, एक N A R C L था, एक I D R C L था। N A R C L में majority stakes public sector banks के थे, इक्यावन परसेंट एटलीस्ट, बाकी प्राइवेट सेक्टर बैंक ले सकते थे। I D R C L में मेजोरिटी स्टेक्स मतलब at least इक्यावन percent stakes private sector banks के होंगे और मैक्सिमम उनचास परसेंट स्टेक ही पब्लिक सेक्टर बैंक्स के हो सकते हैं। तो उसमें से भी तीन परसेंट स्टेक अभी यूको बैंक ने खरीद ली है डेढ़ करोड़ रुपए में। आगे देखते हैं आगे न्यूज में क्या है हमारे पास। लिव क्विक, दोस्तों लिव क्विक एक प्रीपेड पेमेंट इंस्ट्रूमेंट है, पहला ऐसा प्रीपेड पेमेंट इंस्ट्रूमेंट है जिसने RBI की इंटरऑपरेबिलिटी गाइडलाइंस को अचीव कर लिया है। यह बात RBI के थ्रू आई है। लिव क्विक नाम के प्रीपेड पेमेंट इंस्ट्रूमेंट ने RBI की इंटरऑपरेबिलिटी गाइडलाइंस को अचीव कर लिया है। पहला पीपीआई बना है ये इंडिया का। दोस्तों ए बी पांडे हमारे फॉर्मर रेवेन्यू सेक्रेटरी थे, इन्हें एन एफ आर ए का चेयरपर्सन बना दिया गया है। एन एफ आर ए होता है National Financial Reporting Authority, National Financial Reporting Authority. N F R A का चेयरपर्सन बने हैं ए बी पांडे जो कि फॉर्मर रेवेन्यू सेक्रेटरी थे। डॉक्टर रंजीत रथ, इन्हें C M D of Oil India appoint किया गया है। दोस्तों डॉक्टर रंजीत रथ को सी एम डी अपॉइंट किया गया है ऑयल इंडिया लिमिटेड का। प्रतीक पोता, ये जुबिलेंट फूड वर्क के सी ई ओ थे, इन्होंने रिजाइन कर दिया है। प्रतीक पोता सी ई ओ थे जुबिलेंट फूड वर्क्स के, इन्होंने रिजाइन कर दिया है। दोस्तों गेब्रियल बोरिक फॉन्ट, ये छत्तीस प्रेसिडेंट बने हैं चील के। चील एक नेशन है जिसके छत्तीस प्रेसिडेंट बने हैं गेब्रियल बोरिक फॉन्ट। चील दोस्तों कंट्री I है, इसकी कैपिटल करेंसी हम जान लेते हैं, इसकी कैपिटल है सांतियागो, करेंसी है पीसो। दोस्तों global investment in digital shopping एक इंडेक्स लॉन्च हुआ है कि किस कंट्री ने कितना ज्यादा इन्वेस्टमेंट किया डिजिटल शॉपिंग में, इसमें रैंकिंग हाई है। नंबर वन इसमें आया है यू एस ए। यू एस ए में दोस्तों इक्यावन बिलियन डॉलर का बिजनेस हुआ है। फिर सेकंड नंबर पे इंडिया आया है, बाईस बिलियन डॉलर का बिजनेस हुआ है। थर्ड नंबर पर चाइना आया है, एक पॉइंट चार बिलियन डॉलर का यहाँ पे बिजनेस हुआ है। और दोस्तों फिफ्थ सॉरी फोर्थ नंबर पे यू के आया है जिसमें सेवन बिलियन डॉलर्स का बिजनेस हुआ है। दोस्तों ये सारे ही अमाउंट डॉलर्स में है, यू एस डॉलर्स में। अगला है कि जो इंडिया का गोल्ड इंपोर्ट है दोस्तों वो एक हजार सड़सठ पॉइंट सेवन टू टन, one zero six seven point seven two ton हो गया ट्वेंटी ट्वेंटी वन में। ये बात बोली है gem jewellery export promotion council ने। Gem jewellery export promotion council ने बोला है कि इंडिया का जो गोल्ड इंपोर्ट है ये बढ़कर एक zero six seven point seven two ton हो गया साल दो हज़ार इक्कीस में। साल दो हज़ार बीस में कोविड की वजह से काफी ज्यादा अफेक्ट हुआ था, दो हज़ार इक्कीस में ये वापस ट्रैक पर आ गया है। अब इंडिया और इंडिया के साथ साथ चाइना, इंडिया और चाइना ये दो नेशन है जो कि लीडिंग गोल्ड इंपोर्टर्स हैं।
लीडिंग गोल्ड इंपोर्टर्स हैं दोस्तों इंडिया और चाइना। दोस्तों मॉर्गन स्टैनली ने बोला है कि जो इंडिया की जीडीपी ग्रोथ है फाइनेंशियल ईयर तेईस के लिए वो सेवन पॉइंट नाइन परसेंट रहेगी। मॉर्गन स्टैनली ने इंडिया का G D P growth financial year तेईस के लिए सेवन पॉइंट नाइन परसेंट बोला है। दोस्तों एल एंड टी ने कंपनी बनाई है एल एंड टी सुफिन। ये कंट्री का first integrated e commerce platform होगा business to business industrial production services के लिए। L and T SuFin B to B industrial production services के लिए इंडिया का first integrated commerce plat e commerce platform L and T ने ये बनाया है। दोस्तों गीतांजलि श्री एक ऑथर हैं, इन्होंने एक नॉवल को ट्रांसलेट करा हिंदी में जिसका नाम है टॉम्ब ऑफ सैंड। ये थर्टीन बुक्स ये थर्टीन बुक्स की लिस्ट में है इंटरनेशनल बुकर प्राइज के लिए। इंटरनेशनल बुकर प्राइज के लिए इंडिया की ऑथर गीतांजलि श्री का translated novel Tomb of Sand nominate हुआ है। दोस्तों क्रिस्टियानो रोनाल्डो हैं, ये फुटबॉल के all time leading scorer scorer बन गए हैं। इन्होंने टोटल अब तक आठ सौ सात गोल्स कर दिए हैं। दोस्तों इस CURRENT AFFAIRS के वीडियो में इतना ही रहेगा आज। अगर आपको कंटेंट अच्छा लगा है तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। कोई फीडबैक है तो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में बताइए। इस वीडियो में इतना ही। Thank you very much.